है भीज नहीं वीडियो हुआँगे मिर्च में भाहाए शिर्स बांग बद्ग भान वाली मिर्च ज़िक नियुकर अच्छाल पानी ने खराब ना हो तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको मसाला बता देती हूं में मैं क्या-क्या डालूंगी तो देख सकते हैं दोस्तों यह मैंने एक बड़े चम्मच जीरा लिया है यह एक छोटा चम्मच काली मिर्च है यह एक छोटा चम्मच मेथी है मेथी में ज्यादा नहीं डालूंगी मेथी डालने से करवा लगता है तिसले में छोटा चम्मच मेथी डालूंगी यह एक बड़ा चम्मच यह हमारा अजवाईन है और यह दो चम्मच हमारे सौफ है और दोस्तो चम्मच यह धनिया धनिया है और साथ ने लाल मिर्च और हल της पाउडर तो दोस्तो सबसे पहले के घड़िए को इसको ऐसे इस तरह से निभाड़ेंगे इस में से यये गोल कट करके बीच में से वाद बीज निकाल लेंगी ऐसाइने करों च्थों एपयाने जाना हिंगे ईसे एक गिंदुक्ताइब उपतने कंसी में एक दो चुन कधलें इसी में जाएंगें देशें निकलना सिकेलहरो निकाल जातेंatarकरिश निकल सकता है बाता हम सब निकाल लेंगे पेजल बीज पेश में आंपको मासाला नेख़ा सब लेंगे इसमें इस तरह से मसाला भरूँगी, तो इसमें से मसाला नहीं निकलेगा, तो चलिए मसाला तयार करते हैं, तो दोस्तों मसाला मैंने तयार करके रख लिया पहले ही, देखिए, इसमें तो सब मसाला को मैंने रोस्ट करके अच्छे से पीस के ये, तयार कर लिया पहले से ही, इसमें एक में चम्मच हल्दी डालूगी तो दोस्तोंнок में ज़्या से चमच हल्दी डाल तुछ चमच। समय के टोछ दिई तो छ इसमें आप थे पीड़िवार वागार पर टोषनकंता लुक्तिता है को यह दो Σकता सिस्या है स्वाद अनुसार और यह जो मिर्च में से हमारे बीजने के लिए थे इसे भी मैस में डाल दूंगी तो दोस्तों इसमें दो बड़े चम्मच में तेल डाल दूंगी अब इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी तो दोस्तों मसाला हमारा तैयार हो चुका है तो इसमें मिर्च में भरती हूँ देखिए किस तरह से मैं भर रहे हूँ उंगली से उंगली के साइते से इस तरह से हम डालते रहेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा करके अंदर तर देख सकते हैं इस तरह से अचार बनाओ तो हमारे कभी मसाला निकलते नहीं है मिर्च के अचार में से एक चम्मच के साइते से अंदर तर मिर्च को डालते रहें पाकी अंदर तक हमारे मिर्च आचार चला जाए तो देखिए दोस्तो इस तरह से हमें बनना है तो इसी तरह हम सभी को बल लेते हैं तो देख सकते हैं दोस्तो यह सभी को मैंने भल लिया है मसाला इसमें तो अब मैं इसे डबे में डालूंगी तो यह मैंने कटोरी तेल ले लिया है यह तेल को मैंने गरम करके ठंडा कर लिया अच्छे से और मेर्च को अचार को डिब करके तो डबे में डालूंगी एक एक करके डबे में डालते रहेंगे इस तरह से इस तरह से हम डीप करके एक एक करके डबे में डाल देंगे तो देख सकते हैं दोस्तों मिर्च का चार हमारा बनके तयार हो चुका है बिल्कुल तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में बाई बाई